So what is up guys, welcome back to the channel. So finally हमारे मीडियर ग्लोबल इवेंट के मैचेस स्टार्ट हो चुके हैं pubg mobile के, जो है हमारा pubg mobile world invitational, जहां आप सभी को पता है ईस्ट रीजन की टॉप 16 टीम्स खेल रही है, अपने हर एक रीजन की बेस्ट और 20 टीम इसमें खेल रही है और बहुत ज्यादा मजा आ रहा है। अगर मैं बात करूं मैचेस देखने का, स्पेशली अगर मैं आज के मूवमेंट के सबसे अच्छे मैच के बारे में बात करूं तो ये वेल्डर्स का मैच था, फोर we three की फाइट थी जो आपकी स्क्रीन के सामने आ रही है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे वेल्डर्स और द सेवियर के बीच में फाइट है और यहाँ पर थ्री मैन स्क्वाड था आपका वेल्डर्स का और चार मैन स्क्वाड था यहाँ पर आपका द सेवियर का। और यहाँ पर जैसे आपको देखेंगे एक नेट करा, पुश कर दिया यहाँ पे सेवियर की टीम ने। टू we four की फाइट थी, आप यहाँ पर देखना मार्टिन ने यहाँ पर पहला एक नॉक निकाला, आफ्टर अगर आप देखेंगे दूसरा नॉक निकाला, जैसे यहाँ पर स्टन का बहुत अच्छा यूज किया, उसके बाद गाड़ी ब्लास्ट करी, यहाँ पर एक और बंदा नॉक निकला और इसके बाद मार्टिन ने एक और नॉक निकाला और फाइनली लास्ट में एक और नॉक। तो वन we four की फाइट यहाँ पे वेल्डर्स के मार्टिन ने निकाल कर यहाँ पर चिकन डिनर निकाला इस मैच में। तो one of the best match था ये। जब बात करते हैं यहाँ पे ओवरऑल स्टैंडिंग की, जैसे मैंने आप सभी को बताया वेल्डर्स का वो क्लच वन we four का मार्टिन का, तो वैसे आपको ओवरऑल स्टैंडिंग में भी यहाँ पे वेल्डर्स ई स्पोर्ट टॉप पे दिखने वाली है 105 पॉइंट के साथ। अगर आप देखें यहाँ पे सेकंड और थर्ड पोजीशन पे Geek Fam and Blacklist International है, लेकिन अगर आप वेल्डर्स ई स्पोर्ट की पोजीशंस देखते हो तो ऑलमोस्ट डबल पॉइंट है। तो यहाँ से आप अंदाजा लगा सकते हो वेल्डर्स क्या ओपी खेल रही है, कांस्टेंट खेल रही है, दो लास्ट में फोर्थ और फिफ्थ मैच में यहाँ पे चिकन डिनर भी निकाल के गए कंटिन्यूस। तो Martin one of the best player यहाँ पे एमवीपी निकल कर आए, उसके बारे में बाद में बात करेंगे। लेकिन यहाँ पे बात करते हैं फोर्थ पोजीशन में आपको द सेवियर दिखने वाली है, आफ्टर आपको Zeus स्पोर्ट की टीम दिखने वाली है। सिक्स पोजीशन पे आप देखेंगे डीएस गेमिंग, सेवंथ पे बैगेट्रॉन की टीम और एट पे आपको याला स्पोर्ट की टीम दिखने वाली है। अगर बात करें यहाँ पे Zeus स्पोर्ट की, जैसे आप सभी को पता है साउथ एशियन टीम्स काफी लोगों की फैन की एक्सपेक्टेशंस है, लेकिन Zeus स्पोर्ट के काफी जो मैचेस अच्छे नहीं गए, अर्ली आपकी एग्जिट भी देखने को मिला है। लेकिन अगर बात करें Zeus की, बात करें BTR की, आप सभी को पता है लास्ट डे कमबैक पे कितना ज्यादा बिलीव करती है टीम्स। होप करते हुए हमारे पास तीन दिन बचे हैं, बहुत ही जल्दी और अच्छे वाला कमबैक करेगी अदर टीम्स। तो गाइस सब बड़े हम अपने अगले चार्ट में, तो नाइन्थ पोजीशन पे आपको नेपाल लीजन की DRS गेमिंग की टीम दिखने वाली है। अगर बात करें यहाँ पर, अगर DRS गेमिंग के आप देखेंगे प्लेसमेंट पॉइंट और किल पॉइंट कांस्टेंट है, लेकिन इससे अच्छा गेम प्ले चाहिए अगर आपको यहाँ पे टॉप, अगर मैं बात करूँ टॉप फाइव पोजीशन पे आना है, काफी अच्छा खेल लिया गेम। लेकिन अगर मैं आप सभी को ये बता दूंगा किसी भी टीम को यहाँ पर हेट देने की जरूरत नहीं है गाइस। क्यों बोल रहा हूं मैं, कोई भी टीम यहाँ पर आप बोलेंगे ना कि क्यों नहीं खेल पा रही है अच्छी, तो आप यहाँ पर सोच लेना बात, ईस्ट रीजन की यहाँ पर टॉप सिक्सटीन टीम्स खेल रही है, मतलब हर एक रीजन की यहाँ पर टॉप नंबर वन टीम आई है, तो कॉम्पिटिशन लेवल आप खुद ही सोच सकते हो और इतने कॉम्पिटिशन में खेलना काफी ज्यादा टफ रहता है। जैसे आप देख सकते हैं हर एक रीजन की टॉप टीम यहाँ पर नावी दिखने वाली है, नावी भी एटलीस्ट आपके आप देखेंगे इलेवंथ पोजीशन पर दिख रही है। तो कोई भी टीम अगर यहाँ पर थोड़ा बुरा भी परफॉर्म करती है तो हेट मत देना, नाइस ट्राई कमेंट करना। और मैं आज चीज देख रहा था काफी अच्छा पॉजिटिव रिस्पॉन्स था सभी के सारे जितने भी अपने फैंस हैं, जितने भी सपोर्टर है, बस इस तरीके से अपनी टीम को सपोर्ट दो, चाहे टीम अच्छा नहीं खेलती तो और ज्यादा सपोर्ट करो कि टीम अगले मैच में अच्छा खेले। तो गाइस टेंथ पोजीशन पे आपको रिजेक्ट की टीम दिखने वाली है, आफ्टर that आपको नावी की टीम दिखने वाली है इलेवंथ पोजीशन पे। जैसे मैंने आपको बताया वर्ल्ड की ग्लोबल की आपको यहाँ पे टॉप और बीस टीम्स दिखने वाली है, तो यहाँ पर परफॉर्म करना गाइस बहुत ज्यादा मुश्किल है, जो आपको यहाँ पर साफ साफ दिख रहा होगा। ट्वेल्व पोजीशन पे द मिथ दिखने वाली है, then A1 sport की दिखने वाली है। आफ्टर आप देखेंगे यहाँ पे i8 स्पोर्ट की टीम दिखने वाली है। और अगर मैं बात करूँ i8 की, अगर आप देखेंगे यहाँ पे प्लेसमेंट पॉइंट की, तो प्लेसमेंट पॉइंट यहाँ पे बहुत ज्यादा कम है। लेकिन i8 की अगर बात करें, i8 की यही सेम पोजीशन आपको देखने को मिली थी पीएमपीएल साउथ एशिया चैंपियनशिप में, जहां मैंने वहां पे भी बताया था कि प्लेसमेंट पॉइंट काफी कम थे और किल्स पॉइंट ज्यादा थे। तो सेम पोजीशन यहाँ पे देखने को मिल रही है और वहां पर i8 ने लास्ट के डेज में काफी अच्छा कमबैक किया था। तो अभी हमारे पास तीन दिन बचे गाइस, अभी इस परफॉर्मेंस बेसिस पे जज मत करना, अभी हमारे पास काफी मैच बचे। होप करते हैं कि टीम जो है सारी की सारी अच्छा कमबैक करेगी, चाहे वो A1 sport हो, i8 हो, DRS gaming हो, Zeus स्पोर्ट हो, BTR हो, सारी टीम्स यहाँ पे अच्छा परफॉर्म करेगी। अब बात करें उसके बाद आपको दिखने वाली फिफ्टीन पोजीशन पे एनएसआर, then उसको दिखेगी आपको फैनेटिक ज़ॉम्बीज। तो गाइस हमारी टॉप सिक्सटीन टीम्स है जो आपके ओवरऑल रैंकिंग्स में दिखने वाली है आपको। एक और चीज गाइस यहाँ पे मेन चीज डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले अगर बात करें पहला मैच था जो इसका आपका PMWI का, यहाँ पे black list international India angle map में आपका चिकन डिनर लेके गई। सेकंड जो था आपका नेपाली जन की DRS gaming का शैनॉक के मैच में आपका चिकन डिनर लेके गई। आप सभी को पता है वन we one की फाइट थी, बहुत ही तगड़ा और ओपी मैच था लास्ट का, अगर आपने देखा हो। उसके बाद आपको गीक फैम दिखने वाली थर्ड मैच में चिकन डिनर, then वेल्डस की टीम लगातार दो बार चिकन डिनर लेके गई। मार्टिन का जो मैंने आपको अभी मैच दिखाया था, आप भी देखना जाके, फोर्थ मैच था वन we four निकाला था, आफ्टर एंगल में भी चिकन डिनर लगातार लेके गई है। तो ये थी टोटल आज के दिन की समरी। उसके बाद गाइस the MVP player जिसने वन we four अभी निकाला था आपका वेल्डस का ये प्लेयर है मार्टिन। अगर आप यहाँ पे देखेंगे इसकी ना एवरेज किल वो मतलब जो आपकी किल्स केडी होती है 3.8 की, इतनी तो भाई मेरी भी कभी क्लासिक में टच नहीं हुई है 3.8 की। कमेंट करके जरूर बताना गाइस की आपको क्या लग रहा है, आपकी कभी इतनी केडी टच हुई है। इस बंदे ने ग्लोबल लॉबी में जहां पे वर्ल्ड की यहां पर बेस्ट टीम्स खेल रही है 16, उनके बीच में 3.8 की यहां पर अपनी केडी मेंटेन रखी है पांच मैच के बाद। तो गाइस बहुत ही ज्यादा ओपी परफॉर्मेंस देखने को मिल रही है इस बंदे की तरफ से। तो गाइस एक बार Martin OP in the chat कर दो। ये हमारा कल का शेड्यूल है, सारे मैचेस आपके स्क्रीन के सामने आ रहे हैं। इरेंगल, शैनोक, इरेंगल, मिराबर, इरेंगल, और ये आपका मैचेस है कल का। तो क्या लग रहा है कल कौन सी टीम यहाँ पर आपको कमबैक करते हुए दिखाएगी, कौन सी टीम आप बोलोगे यहाँ पे कमबैक करके आ रही है, करके गाइस जरूर बताना। अगर मैं बात करूँ ओवरऑल रैंकिंग्स की जो आपकी स्क्रीन के सामने आ रही है, ये फर्स्ट से आपको एट दिख रही होगी और आपको दिख रही होगी नाइन से सिक्सटीन तक। कल के दिन गाइस ये बहुत ज्यादा चेंज होगी, क्योंकि मैं हमेशा से बोलता हूँ PUBG mobile competitive is all about unpredictability. यहाँ प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, हर टीम यहाँ पे कमबैक कर सकती है और कल फॉर श्योर यहाँ पे बहुत बड़ा चेंज आपको देखने को मिलने वाला है, ये मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ गाइस। तो कमेंट करके जरूर बताओ कि कौन सी टीम यहाँ पे कमबैक करेगी, DRS गेमिंग करेगी, i8 करेगी, क्या अदर टीम करेगी, या वेल्डस करेगी, गीक फैम, BTR, Zeus की टीम करेगी, कौन सी टीम करेगी, A1 करेगी, सारे कमेंट बॉक्स में जल्दी से बता दो गाइस। अभी की वीडियो के लिए इतना ही, होप करते हैं आपको पसंद आएगी। Till then stay safe.